हे गाइस, कैसे आप सब लोग, स्वागत है आप लोग Spidyverse Gamerz में। सो, इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने जो pojavlauncher में BSL shader या फिर कोई भी java shader आप आराम से अपने pojavlauncher में डाउनलोड करके खेल सकते हैं। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं मैं BSL shaders लेके अपना जो pojavlauncher में उसे रन कर रहा हूँ, बट आप यहाँ देख ही सकते हैं बहुत ज़्यादा लैग हो रहा है क्योंकि मेरा जो एंड्रॉयड डिवाइस है वो है तीन जी बी रैम का, और यहाँ पर आपको जो मिनिमम जो रैम है आपको अपना जो pojavlauncher में चलाने के लिए शेडर वो है शायद फोर है, शायद फोर में तो मैंने अभी तक चेक नहीं किया है, सिक्स में अच्छा से मतलब थर्टी एफ पी एस आपको मिल जाएगा और उससे ज़्यादा रहे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा गाइस। सो आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि पूरा BSL shader जो आप वाटर क्लियरेंस देख के आप यहाँ पर बता ही सकते हैं कि ये पूरा BSL shader है और ये कोई भी फेक वीडियो नहीं है गाइस, या फिर कोई भी रिकॉर्डेड या फिर पीसी रिकॉर्डेड वीडियो नहीं है। ये पूरा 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 का पूरा ये pojavlauncher है जो हम अपने जो एंड्रॉयड डिवाइस में खेलते हैं। और यहाँ पर अगर आपको इसे डाउनलोड करना है तो इस वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैंने बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड पार्ट्स बताए हैं, इसलिए इसे पूरा देखिए, स्किप बिल्कुल मत कीजिए वरना आप इसे डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। सो, इससे पहले मैं आपको थोड़े बहुत गेम प्लेस दिखा देता हूँ इसका। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सनसेट का व्यू कितना सही लग रहा है देखने में, और ये पूरा का पूरा BSL shader या फिर आप और कोई भी शेडर आप इस पर लगा सकते हैं pojavlauncher में। और एक और बात, इस पर प्रोसेसर की कोई भी यहाँ पर लोचा नहीं रहता, जैसे कि मैंने आपको पिछले वाले में बताया था कि प्रोसेसर्स के इस पर दिक्कत होती है, लेकिन प्रोसेसर की अब कोई भी दिक्कत में आप इसमें मीडिया टेक या फिर कोर्टेक्स कोई भी स्नैपड्रैगन या कोई भी जो आ, हमारा जो प्रोसेसर है उस पर खेल सकते हैं। सो मतलब कि आप आराम से अब तक कोई भी डिवाइस पे खेल सकते हैं, बस आपका डिवाइस थोड़ा हाई एंड होना चाहिए, at least six G B RAM का। सो आप गेम प्ले तो देख लिया, तो चलिए इसकी देख ले रहे हैं डाउनलोडिंग प्रोसेस। सीधा चलते अपनी वीडियो की तरफ और वीडियो थोड़ा ध्यान से देखिएगा गाइस। तो सबसे पहले आपको एक कोई भी गूगल क्रोम खोल, मतलब कि आपको अपना कोई भी ब्राउज़र खोल लेना, गूगल ब्राउज़र। उसके बाद वहाँ पर आपको लिखना है pojavlauncher। pojavlauncher लिखते ही यहाँ पर आपको ये सर्च कर देना है। इसे सर्च करते ही आपको फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा ये गिट विद गिटहब का, मतलब कि हमारा जो pojavlauncher team, यहाँ पर इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे क्लिक कीजिए यहाँ पर आप आपको एक ऐसा पेज में आ जाएगा, यहाँ पर आपको ऊपर कोड्स लिखा हुआ होगा। आपको इस कोड्स को राइट तरफ जो मतलब कि आपको अपना आ, हाँ आपको आपके राइट तरफ आपको इसे स्वाइप करना है। यहाँ पर आपको एक्शंस नज़र आएगा, इस एक्शंस के ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको सेकंड ऑप्शन यहाँ पर एंड्रॉयड सी आई लिखा हुआ नज़र आएगा, आपको इसके ऊपर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक कीजिएगा आपको एक दूसरे पेज में यहाँ पर लोड कर देगा। यहाँ पर आपको अपना सबसे पहले एक अकाउंट क्रिएट करना है। यहाँ पर साइन अप लिखा हुआ है ना, इसे सबसे पहले आपको यहाँ पर अकाउंट बनाना है, वरना अगर आप जब इस नीचे वाले लिंक ऐप डिबग के ऊपर क्लिक करने जाएंगे ना वो क्लिक नहीं होगा। तो सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करूँगा सबसे पहले आप अपना जो है बना लीजिए अपना अकाउंट गिटहब का, उसके बाद यहाँ पर आप अपना इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं अपना अकाउंट बना लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ इसे डाउनलोड करना है। यहाँ पर मैंने अकाउंट अपना बना दिया, यहाँ पर अपना इस लिंक को क्लिक करके यहाँ पर अपना जो ये फाइल इसे डाउनलोड करना स्टार्ट करिए। तो इसे पूरी तरीके से डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है।
सो, यहाँ पर आपको अपने जेड आर्चीवर में आना है। जेड आर्चीवर के डाउनलोड फोल्डर में आपको ये मिल जाएगा और आपको एक और शेडर दिया BSL shader जो मैंने आपको मैं डिस्क्रिप्शन में डाली है, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। तो सबसे पहले आपको मेरा जो ऐप डिबग है उसे एक्सट्रैक्ट करना है। यहाँ पर आपको ऐप डिबग APK मिलेगा। इसे इंस्टॉल करने से पहले आपको अपना पुराना pojavlauncher को डिलीट करना होगा। तो यहाँ पर मैं अपना पुराना वाला pojavlauncher है उसे डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर इसे डिलीट करने के बाद अब आपको अपना नया pojavlauncher जो है उसे इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये जो ऐप डिबग APK जो मैंने एक्सट्रैक्ट किया था इसे मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। उसके बाद आपको इंस्टॉल करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली जो आपका जो BSL shader जो आपको मैंने दिया है नया जो उसे आपको कट करना है। कट करती है आपको डिवाइस मेमोरी में जाना है। डिवाइस मेमोरी में आपको गेम्स का ऑप्शन मिलेगा। गेम्स का ऑप्शन के अंदर आपको मिलेगा pojavlauncher. pojavlauncher के अंदर आपको जाना है माइनक्राफ्ट के अंदर। माइनक्राफ्ट के अंदर आपको एक शेडर पैक का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर फोल्डर, उसके अंदर आपको इसे पेस्ट कर देना है। और हाँ गाइज, आपका जो चोपक चोकापिक जो शेडर था वो भी इस पर फिक्स हो जाएगा, तो इस पर आपको कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे पहले आप आपको अपना pojavlauncher ओपन करना है। यहाँ पर अपना जो अकाउंट जो है अपना सेलेक्ट कर लेना है, अपना अकाउंट लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आप जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हो उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाते ही यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको रेंडरर मिलेगा। देखिए सेकंड ऑप्शन आपको रेंडरर मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको जो यहाँ पर इसका लास्ट ऑप्शन है जिंक, इसे आपको सेलेक्ट कर देना है। जिंक को ऊपर सेलेक्ट करते ही यहाँ पर आपको यहाँ पर ये सिंक पे सेलेक्ट करते ही आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको मेमोरी नज़र आएगा। मेमोरी आपको एटलीस्ट यहाँ पर जितना हो सके आपको उतना कर दीजिए, क्योंकि ज़्यादा जितना रहेगा उतना ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि मतलब कि आपका सही चलेगा गेम। उसके बाद यहाँ पर आपका रेजोल्यूशन जो है यहाँ पर इसको कम कर दीजिए ताकि आपका जो है लैग कम करे, ठीक है। तो ये भी हो गया। अब आपको सीधा यहाँ पर वर्जन सेलेक्ट करना है। वर्जन में आप अपना जो भी ऑप्टिफाइन है अपना सेलेक्ट कर लीजिए। ऑप्टिफाइन रहना ज़रूरी है गाइस। यहाँ पर ऑप्टिफाइन सेलेक्ट करते ही यहाँ पर प्ले के ऊपर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपका गेम ओपन होने लगेगा। तो देखिए यहाँ पर मेरा गेम ओपन होने लग गया। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ ओपन करने के बाद आपको क्या करना है और अपना शेडर को कैसे यहाँ पर इंस्टॉल करना है। सो, यहाँ पर मेरा जावा एडिशन ऑन हो चुका है। तो सबसे पहले आपको सिंगल प्लेयर में जाना है, यहाँ पर अपना एक वर्ल्ड को क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले अपना वर्ल्ड क्रिएट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कैसे अपना शेडर को इनेबल करना है। तो यहाँ पर मेरा वर्ल्ड भी क्रिएट हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना बैक बटन प्रेस करना है एक बार। जैसे आप अपना एक बार बैक बटन प्रेस कीजिएगा, आप यहाँ पर अपने जो गेम के मेनू में आ जाइए। यहाँ पर आपको ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर वीडियो सेटिंग्स और यहाँ पर shaders के अंदर आपको मिलेगा। यहाँ पर shaders में आपको BSL जो है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दो या एक बार आप प्रेस कर दीजिएगा तो आपका यहाँ पर जो शेडर है वो इनेबल होने लगे हैं। यहाँ पर इनेबल होने से पहले यहाँ पर आपका मोजांग का स्क्रीन आएगा। इस स्क्रीन को पूरी तरीके से लोड होने दीजिए। जैसे ही लोड हो जाए मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है, ठीक है। सो यहाँ पर मेरा जो स्क्रीन वो भी लोड हो चुका है। तो अब आपको देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है। यहाँ पर जैसी मतलब कि स्क्रीन ख़त्म हो मैं आपको बताता हूँ क्या करता है। यहाँ पर आपको सबसे पहले डन पे क्लिक करना है। यहाँ पर यहाँ पर एक बार डन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपका लैग होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि मैं जानता हूँ अगर आपका लो एंड डिवाइस है थोड़ा तो यहाँ पर थोड़ा लैग होगा। तो यहाँ पर भी फिर से डन पे क्लिक कीजिए, वापस से डन पे यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, यहाँ पर बैक टू गेम पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ देखिए आपका गेम स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो BSL shader है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। और actually guys BSL shader नहीं, यहाँ पर आप कोई भी शेडर आराम से यहाँ पर मतलब कि चला सकते हैं अपने pojavlauncher में। जो मैंने स्टेप्स किया बस आपको फॉलो करना हो। यहाँ पर जहाँ पर shaders की बात आए तो BSL के जगह आपको जो भी शेडर आपको इंस्टॉल करना है वो बस डाउनलोड करके आपको अपने शेडर पैक के अंदर पेस्ट कर देना। वहाँ पर आप आराम से उस शेडर को अपने pojavlauncher में खेल सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो शेडर है बिल्कुल बिल्कुल एकदम परफेक्ट लग रहा है। यहाँ पर क्लाउड भी एकदम सही लग रहा है, यहाँ पर वाटर क्लियरेंस भी एकदम परफेक्ट, एकदम जावा शेडर है पूरा, मतलब कि एक्चुअली जावा शेडर ही है हमारा BSL shaders. तो यहाँ पर आप देख के बता ही सकते कोई भी फेक वीडियो नहीं है। यहाँ पर मैंने स्टेप बाय स्टेप पूरे प्रूफ के साथ यहाँ पर दिखाया कि यहाँ पर जो हमारा जो BSL shader है वो हमारा एंड्रॉयड मतलब कि हमारा जो pojavlauncher है जो हमारे एंड्रॉयड डिवाइस में अब वो चल चल सकता है। सो, अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको इसी शेडर को इंस्टॉल करने में कोई भी दिक्कत आई तो मुझे जल्दी से कमेंट में बता दिए। तो मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।